तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं सुपर कमांडो ध्रुव का कॉमिक विशेषांक dhruv hatyara hai का तीसरा और अंतिम भाग। इसी वक्त एक अनजान जगह पर। आह, पूरी नींद भी नहीं लेनी थी कमबख्तों ने। थकान लग रही है। कहो इफेक्टो, कैसी खबर लायो? कैसी खबरें लायो, अच्छी या बुरी? एक ही खबर है मैडम, वही अच्छी भी है और बुरी भी। ध्रुव लॉकअप से भाग गया है, लेकिन उसको भागने, भगाने वाले हमारे आदमी नहीं थे, बल्कि एक दूसरी लड़की थी, शाला नाम की। और यह भी स्पष्ट हो चुका है कि वह लड़की पहले से हमारा प्लान जानती थी। ये ये कैसे हो सकता है? कौन थी वह लड़की? जरूर तुम्हारे गैंग में कोई गद्दार है। खैर, तुम तुरंत अपना ठिकाना बदल लो। अगर शाला तुम्हारा प्लान जानती थी तो वह तुम्हारा ठिकाना भी जरूर जानती होगी। अगर वह ध्रुव को तुम्हारे ठिकाने तक ले आई तो सारा भेद खुल जाएगा। यह काम मैं पहले ही कर चुका हूँ मैडम, लेकिन उस लड़की ने वही काम किया है जो हम करना चाहते थे। ध्रुव को भगौड़ा अपराधी बना दिया है और साथ साथ तुमको भी भगौड़ा बना दिया है। तुम सावधान रहना और ध्यान रखना कि इस मामले में हमारा कहाँ नाम कभी बीच में ना आए। इसी वक्त, उफ, मुझे पांच मिनट हो गए इंतजार करते करते, लेकिन शाला अब तक नहीं आई। हो सकता है शाला भी मुझे धोखा दे रही हो, लेकिन शाला के साथ रहना ही मुख्य षड्यंत्रकारियों तक पहुंच पाने का एकमात्र रास्ता है। यही सोचकर मैं शाला के साथ भागने को राजी हो गया था, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि शाला भी मेरे हाथों से निकल गई है। मैं भगौड़ा अपराधी भी बन गया हूँ और शाला वाला सूत्र भी मेरे हाथों से निकल गया है। अब मुझे चिड़ियों को शाला को ढूंढने के काम पर लगाना होगा और वे चिड़िया भी तभी सफल होंगी अगर शाला ने अभी तक अपना रूप ना बदला हो। ओह ध्रुव, वह षड्यंत्रकारी यहाँ से भाग गया है। शाला तुम आ गई, लेकिन वह षड्यंत्रकारी यहाँ से भागकर कहाँ गया होगा? उसका एक अड्डा और है और मुझे पूरा यकीन है कि षड्यंत्रकारी के साथ साथ तुमको निर्दोष साबित करने का एकमात्र सबूत भी वहीं पर होगा। आओ मेरे साथ। इफेक्टो परेशान था। बॉस, हमारे गैंगों में उस हुलिये जैसी कोई लड़की है ही नहीं, तो फिर कौन है हमारे गैंग का वह गद्दार जिसने चुगली करी है? जिसने भी की सही की थी, और इसका सबूत ये शोला है जो तुम्हारे सामने खड़ा है। अब तुम इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि ये सारा षड्यंत्र तुम्हारे ही दिमाग की उपज है। ध्रुव, तो तुम यहाँ कैसे पहुंच गए? किसने दिया तुमको यहाँ का पता? उसी ने जिसने मुझे तुम्हारे षड्यंत्र के बारे में बताया था। और अब तुम मुझे चुपचाप यह बता दो कि मुझे अपराधी बनाकर तुम क्या हासिल करना चाहते हो? तुमको शाला ने यहाँ का पता बताया, लेकिन यह तो अत्यंत गुप्त अड्डा है, एक फिल्म स्टूडियो के अंदर। मेरे कई आदमियों तक को इसका पता नहीं है। उस लड़की को इसका पता कैसे चला? खैर, फिलहाल इसको तो ठिकाने लगाओ शोला, यहाँ पर इसको बचाने के लिए कोई पेड़ नहीं है। बड़ी खुशी से बॉस। क्यों क्यों अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हो मूर्खों? आग तुम्हारे स्टूडियो को ही जलाकर खाक कर देगी। उससे पहले तू जल मरेगा, लेकिन मरने से पहले यह जरूर बताकर मर कि तुझे यहाँ पर लाने वाली शाला कहाँ पर है। उस स्टूडियो, इस स्टूडियो के अंदर ही है, और उसने यह वादा भी किया है कि वह जल्दी तुम्हारे लिए एक सरप्राइज लेकर आएगी। मेरे लिए सरप्राइज, और वो भी इस फिल्म स्टूडियो के अंदर? समझा, लेकिन यानी वह लड़की इस बारे में भी जानती है? मुझे तो यकीन नहीं हो रहा।
मुझे शाला को वहां पहुंचकर ही रोकना होगा। तुम्हारा बॉस तो भाग खड़ा हुआ शोला, शायद उसको खतरे का आभास हो गया। अब तू भी हथियार गिरा दे, मैं तेरी लाश गिराऊंगा ध्रुव, हथियार नहीं। स्टूडियो में ही एक दूसरे स्थान पर। अबे ये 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 तो वही लड़की है जिसने लॉकअप से ध्रुव को भगाया था। शाला, तुम मुझे पहचान गए? यानी तुम तीनों वही मास्कधारी हो जो लॉकअप से ध्रुव को भगाकर अपराधी साबित करना चाहते थे। खैर, मेरी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है, मेरा रास्ता छोड़ दो। तू हमको धमका रही है इसलिए कमजोर समझ रही है, क्योंकि हम लॉकअप से भाग खड़े हुए थे। लेकिन ऐसा इसलिए हुआ, ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि ध्रुव को लॉकअप से भगाकर तू हमारा ही काम कर रही थी। अब तू यहाँ पर आई है तो सिर्फ मरने के लिए, हमारे हाथों। भून डालो इसे। तर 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 तर। बेशुमार गोलियां चली, साथ ही साथ शाला का शरीर और तलवार दोनों ही हवा में लहरा उठी। टन टन क्रंच। ओह, सारी की सारी गोलियां तलवार से टकराकर छितरा गई। ये कैसा जादू है? तलवारबाजी का जादू है जिसे मैंने एक प्राचीन चीनी मंदिर के पुजारी से सीखा था। अब अगर अपने शरीरों को इस दीवार की तरह दो टुकड़ों में बट्टा नहीं देखना चाहते हो तो रास्ता छोड़ दो। भागो! साफ हो गया रास्ता। नहीं, रास्ता तो अब साफ होगा जब तू इस रास्ते से हटेगी शाला। इफेक्टो? ओ, यानी तू मुझे जानती है, लेकिन फिर मैं तुझे क्यों नहीं जानता? कौन है तू? तेरी गिरफ्तारी का वारंट। ध्रुव शोला से उलझा हुआ था। उफ, गिरफ्तारी के समय मैंने खुद ही अपने ब्रेसलेट और बेल्ट के खानों में रखा सामान पुलिस के हवाले कर दिया था। अब मेरे पास अपनी मदद के लिए कोई सामान नहीं है, ना स्टार लाइन और ना ही स्टार ब्लेड। सिर्फ दिमाग का ही भरोसा करना पड़ेगा। तू बचेगा नहीं ध्रुव, ये सेट जलाने के लिए ही लगाया गया है। अब तू भी इसी में जल मरेगा। आग तो भीषण हो रही है, इसको बुझाने की कोशिश करने से कोई फायदा नहीं होगा। किसी तरह शोला को बेबस करना होगा। शायद ये पानी भरी बाल्टी मेरी मदद कर सके। एक बाल्टी पानी। <laughs> एक बाल्टी पानी से तू शोला को बुझाएगा? <laughs> मूर्ख कहीं का। ओह, तू पानी मुझ पर नहीं बल्कि इस जलती लकड़ी के शैतीर पर फेंक रहा है। क्यों? क्योंकि इससे लकड़ी गीली हो जाएगी और गीली लकड़ी जलने पर बहुत धुआं उगलती है और इस गाढ़े धुएं में तू मुझे नहीं देख पाएगा। मैं भी तुझे नहीं देख सकता, लेकिन इस लकड़ी के फर्श पर गूंजती तेरी भारी कदमों की आहटों से मैं तेरी स्थिति का सही अंदाजा लगा लूंगा और तुझको शोला से ठंडी राख बना दूंगा। इस उस वार ने शोला के होशो आवाज छीन ली। अब शाला को ढूंढना है, कहीं शोला के बॉस के कारण वो किसी खतरे में ना फंस गई हो। वह अंदर घुसते समय इसी दिशा में गई थी। शाला, ध्रुव, ध्रुव, कड़ाक। हे भगवान, तो ये है सच्चाई। चेसबोर्ड जिंदा है, मरा नहीं है। हाँ, मरा नहीं है। जो लाश तुमने देखी थी वो किसी और की थी, जिसको हमने चेसबोर्ड जैसे कपड़े पहनाकर और जलाकर पानी में बहा दिया था। यह सच शाला ने कैसे जाना, यह सोचते सोचते मेरा तो सिर दुख गया।
अब तुझे निर्दोष साबित कर सकने वाला वाले एकमात्र सबूत चेस बोर्ड को मैं अपने साथ ले जा रहा हूँ। तेरे पास दो ही विकल्प हैं, या तो तू अपनी मित्र शाला को नीचे शूलों पर गिरने से बचा ले, या मेरे पीछे आकर चेस बोर्ड को पकड़ ले। मेरी फ़िक्र मत करो ध्रुव, तुम अपने को निर्दोष साबित करो। ध्रुव नाम को बदनाम मत होने देना। होने दो। नहीं शाला, तुम्हारी ज़िंदगी मेरे ऊपर लगे आरोपों से ज़्यादा कीमती है। पहले मैं तुमको बचाऊँगा, फिर समय रहा तो चेस बोर्ड के पीछे जाऊँगा। तलवार से तुम्हारे हाथ कट रहे हैं। शाला, इस दरवाजे को पकड़कर ऊपर आ जाओ। Thank you ध्रुव। अब तुम कुछ ही पलों बाद। Thank you ध्रुव। अब हम इफेक्टो और चेस बोर्ड के पीछे चलते हैं। अब तक वे इस भूल भुलई में न जाने कहाँ निकल गए होंगे। मुझे पता है कि वे कहाँ जा सकते हैं। तुम मेरे साथ आओ। स्टूडियो में ही। अब तुझे कहाँ पर ले जाकर छुपाऊं चेस बोर्ड? पता नहीं ये शाला मेरी और कौन कौन सी ठिका, मेरे और कौन कौन से ठिकानों का पता जानती है। किसी भी ठिकाने पर चलो, लेकिन पहले यहाँ से तो निकलो। उन दोनों भूतों का कोई भरोसा नहीं है। घबराता क्यों है? वे दोनों ये रास्ता तो जान ही नहीं सकते। गलत। जहाँ से तुम भागे थे, वहाँ से रास्ते तो कई निकलते हैं, लेकिन बाहर जाने का रास्ता सिर्फ़ यही है। और इस रास्ते पर पहुँचने का सबसे छोटा रास्ता ये है जिससे हम आए हैं। ध्रुव और शाला, कमाल है। ये ये रास्ता तो मैं भी मैं भी नहीं जानता था। खैर, यहाँ पर एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में तू भी नहीं जानती होगी शाला। ये ये राक्षस एक कहाँ से खड़ा हो गया? ये एनिमेट्रॉनिक्स का कमाल है। इसका प्रयोग अभी कल ही एक साइंस फिक्शन फ़िल्म की शूटिंग के लिए किया गया था। यह एनिमेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स की मिली जुली जादूगिरी का एक चलता फिरता खतरनाक नमूना है। तेरी कोई तेरा को, तेरी कोई दिमागी शक्ति तेरे काम नहीं आएगी। ध्रुव के पास फ़िलहाल कोई हथियार न सही लेकिन मेरे पास है। तेरी तलवार में जितना लोहा लगा है उतना तो सिर्फ़ इसके पंजों की एक उंगली में लगा है। अच्छा हुआ कि तुम दोनों ने मुझे यहाँ पर रुका जहाँ पर तुम्हारी मौत का फरिश्ता पहले से ही तुम दोनों का इंतज़ार कर रहा था। आह! ये क्या चक्कर है? ये दैत्य तो एक इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है। फिर ये इतने सटीक बार कैसे कर पा रहा है? इस पहेली का एक ही हल हो सकता है, और वह ये कि कोई और इसको अपने इशारों पर नचा रहा है, और वह कोई और इफेक्टो ही हो सकता है। वह इस दैत्य को कंट्रोल करने के लिए अपनी उंगलियों का प्रयोग नहीं कर रहा है, यानी कंट्रोल इसके हेलमेट में होंगे, जिनको ये अपने विचारी तरंगों के माध्यम से चला रहा होगा। शाला की तलवार अभी मुझे मेरे सवाल का जवाब दे देगी। अरे रे, मेरा हेलमेट! अब मेरा इस दैत्य पर कोई कंट्रोल नहीं रहा। भाग चेस बोर्ड! ओह, हमारे इफेक्टिव बीच में लोहे की एक मोटी दीवार गिर रही है। अब आराम से चल चेसबोर्ड, इस दीवार को तोड़कर वे दोनों हम तक नहीं पहुँच सकते। अगर नहीं पहुँच सकते तो लोहे की दीवार में दरारें क्यों पड़ रही हैं? ठक ठक। दीवार टूट रही है, लेकिन ये ये कैसे संभव है? ध्रुव और शाला के पास इतनी शक्ति कहाँ से आ गई कि वे लोहे की दीवार को तोड़ सकें? तुमने ही दी है अपने हेलमेट को हमारे पास गिराकर। अब इसको पहनकर मैं इलेक्ट्रॉनिक मॉन्स्टर को कंट्रोल कर रहा हूँ और इसके अंदर इतनी शक्ति है कि ये लोहे की दीवार को तोड़कर तुम दोनों को पकड़ सके। अब मेरी बेगुनाही का सबूत मेरी गिरफ्त में है और यह सिर्फ़ तुम्हारी मदद से संभव हो सका है। शाला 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 कहाँ गई?
और फिर इफेक्टो और चेसबोर्ड ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है ध्रुव। शोला को हमने सरकारी गवाह बनने पर राजी की राजी भी कर लिया है। अब तुम हत्या के आरोप से मुक्त हो, लेकिन एक आरोप तो मुझ पर अभी भी बचा हुआ है, लॉकअप से भागने का अपराध। उसकी सजा तो मुझे काटनी होगी। तुम लॉकअप से रात को दो बजकर तेईस मिनट पर निकले थे और मैंने जज साहब से जमानत की अर्जी पर दस का दो बजकर तीस मिनट पर करवा लिए थे। तुम तो जमानत होने के तीन मिनट पहले नि... तीन मिनट बाद निकले हो, फिर तुम अपराधी कैसे हो गए? नहीं हुए ना? और हाँ, हमने इफेक्टो और उसके आदमियों पर सारे दाव आजमा लिए हैं, लेकिन फिर भी वे यही कह रहे हैं कि उनका यह उनका अपना प्लान था, वे किसी के लिए काम नहीं कर रहे थे। यकीन तो नहीं होता, लेकिन मानना ही पड़ेगा। सच सिर्फ शाला जानती है, पर हम शाला को नहीं जानते। इसी वक्त मेरा सारा प्लान फेल हो गया। ध्रुव बेगुनाह साबित हो ही गया और इसका कारण सिर्फ एक ही है, वह रहस्यमय लड़की शाला। उसने मुझको चुनौती देने की हिम्मत की है, मेरे रास्ते में अपनी टांग अड़ाई है। अब मैं खुद उसको ढूंढकर उसकी ऐसी सजा दूंगी कि ओह, मुझे शाला का हुलिया बताया गया था। ये तो ये तो उसी के कपड़े और मास्क हैं। वह मुझको खुलेआम चुनौती दे रही है, मुझे दिखाना चाहती है कि उसकी पहुंच मुझ तक भी है। मैं तेरी चुनौती को स्वीकार करती हूँ शाला, मैं तुझे ढूंढूंगी और तुझे आराम से तड़पा तड़पा कर मारूंगी। ये कमांडर नताशा का वादा है। धीरज रखिए, शाला जल्दी ही सामने आएगी शहनशाह में, और तब देखना यह होगा कि नताशा अपना वादा पूरा कर पाएगी या नहीं। इंतजार कीजिए। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं super commando ध्रुव के अगले विशेषांक।